हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे अपना next topic mechanicalpropertiesoffluids का, जो कि है हमारे पास सरफेस एनर्जी। तो स्टूडेंट्स, सरफेस टेंशन हम पहले पढ़ चुके थे पिछले लेक्चर में, तो आज हम बात करेंगे सरफेस एनर्जी के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले क्या है, हमने जैसे कि पहले पढ़ा था कि अगर हम किसी सरफेस टेंशन की बात करते थे, जब हम सरफेस टेंशन की बात करते थे तो आपने क्या सीखा था सरफेस टेंशन में कि अगर आपके पास क्या है कि एक कंटेनर है और कंटेनर में अगर एक लिक्विड या फ्लूइड जो है वो फिल्ड है, तो यहाँ पर क्या होता है कि इसके अगर हम लिक्विड के ऊपर वाली लेयर को ध्यान से देखें तो ऊपर वाली लेयर में जो भी आपके पास मॉलिक्यूल्स होते हैं, ऊपर वाली लेयर में जो भी आपके पास मॉलिक्यूल्स होते हैं, इन मॉलिक्यूल्स के पास क्या होती है, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी होती है। क्या होती है? मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी होती है। एक मॉलिक्यूल्स हमने जो लिए हैं वो हमने सरफेस पे लिए हैं बिल्कुल, और अगर मैं एक मॉलिक्यूल को यहाँ बल्क में लूँ, ठीक है, कहाँ लूँ, बल्क में लूँ, तो मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि जो बल्क वाला मॉलिक्यूल है वो जब ऊपर वाले सरफेस पे जाएगा, जब बल्क वाला मॉलिक्यूल ऊपर वाले सरफेस पे जाएगा तो उसे ऊपर जाने के लिए अपने साइड में जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उनकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अगेंस्ट वर्क डन करना पड़ता है, और यही वर्क डन जो है वो स्टोर हो जाता है एज अ पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में। तो ऊपर जाते टाइम यहाँ पर जब ये मॉलिक्यूल पहुंचेगा तो इसके पास पोटेंशियल एनर्जी होगी, ठीक है। और ये पोटेंशियल एनर्जी जो होती है जब मॉलिक्यूल नीचे बल्क से ऊपर सरफेस पे जाता है वो किस वजह से होती है, क्योंकि इस मॉलिक्यूल ने अपने साइड वाले मॉलिक्यूल्स के अगेंस्ट क्या किया था, वर्क डन किया है, और वही वर्क डन जो है वो स्टोर हो गया था एज अ पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में, ठीक है। अब होगा क्या, ये मॉलिक्यूल्स जो सरफेस के ऊपर हैं, सरफेस टेंशन की वजह से ये क्या चाहेंगे कि ये एक मिनिमम सरफेस एरिया ले। क्या लेंगे, एक मिनिमम सरफेस एरिया ले, क्योंकि हमें पता है कि जो सरफेस टेंशन प्रॉपर्टी है वो क्या कहती है कि जो भी लिक्विड का सरफेस होगा उसका क्या होना चाहिए, मिनिमम सरफेस एरिया होना चाहिए। उसका क्या होना चाहिए, मिनिमम सरफेस एरिया होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है कि इन लिक्विड्स को मिनिमम सरफेस एरिया करने के लिए इनकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो भी क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। लेकिन आज हम टॉपिक अपना कर रहे हैं सरफेस एनर्जी, और इसके बारे में हम मॉलिक्यूलर थ्योरी में ये पूरा जो मैंने आपको बताया ये मॉलिक्यूलर थ्योरी में हम अरेंज कर चुके हैं। तो आपने सर्च करना है अपनी, या फिर अपने प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पे molecular theory of surface tension को पहले देख लेना है, उसके बाद ही आपको ये टॉपिक समझ आएगा, ठीक है। तो सरफेस एनर्जी को थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं अब यहाँ से हम। तो सरफेस एनर्जी को हम क्या बोल सकते हैं, हमें इतनी बात पता है कि कोई भी molecule, a molecule on the surface of liquid या फ्लूइड कह लो हैज मिनिमम एनर्जी। एक मॉलिक्यूल जो कि लिक्विड के सरफेस पे होगा उसके पास क्या होगी बेटा, मिनिमम एनर्जी होगी। अब अगर आपको इस एनर्जी को बढ़ाना है, मान लो आपको इस एनर्जी को क्या करना है, इंक्रीज करना है, तो इस एनर्जी को इंक्रीज करने के लिए आपको एरिया को भी इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको मान लो इस जो आपके पास ये ऊपर जो मॉलिक्यूल है, अगर आपको इसकी एनर्जी को बढ़ाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सरफेस एरिया को भी इंक्रीज करना पड़ेगा। अब ये कैसे इंक्रीज करेंगे वो हम एक एग्जांपल समझेंगे जब इसकी डेरिवेशन करेंगे, लेकिन इतनी बात याद रखो कि a molecule on the surface of liquid has minimum energy. तो अगर हमने इसकी एनर्जी को और ज़्यादा बढ़ाना है, हमने इस एनर्जी को और ज़्यादा इंक्रीज करना है, तो हमें सरफेस एरिया को बढ़ाना पड़ेगा। जितना सरफेस एरिया ज़्यादा हो जाएगा उतनी इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती जाएगी। अभी तो पोटेंशियल एनर्जी कम है, मिनिमम है, क्योंकि सरफेस टेंशन के अकॉर्डिंग ये molecule minimum surface area acquire करना चाहते हैं। तो अगर सरफेस एनर्जी बढ़ानी है तो आपको सरफेस एरिया भी बढ़ाना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। क्लियर है इतनी बात? ठीक है। अब देखो इसके बाद जब हम सरफेस एनर्जी को लिखेंगे तो इसका फॉर्मूला क्या होगा बेसिकली, तो आपने इसका फॉर्मूला जो है वो याद रखना है। Surface energy is equals to work done in increasing the surface area upon increase in surface area, increase in surface area कह लो या फिर चेंज इन सरफेस एरिया या फिर चेंज इन एरिया। तो यहां से बेसिकली ये हमारे पास इसका फॉर्मूला बनेगा, ठीक है, कि वर्क डन जितना आप करोगे उसके सरफेस एरिया को बढ़ाने में, ठीक है, लिक्विड के सरफेस एरिया को बढ़ाने में, और इंक्रीज जितना होगा सरफेस एरिया में उसे हम कहते हैं सरफेस एनर्जी। कई बार सरफेस एनर्जी को कई बुक्स में यू से भी डिनोट करते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो I hope आपको इतनी बात समझ आ गई होगी। इसका जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका। अब चलिए आगे चलते हैं और इसको डिराइव करेंगे हम, ठीक है, डिराइव करते हैं इसको।
तो इतनी बात I hope आप सबको क्लियर हो चुकी होगी कि सरफेस एनर्जी का मतलब होता है कि अगर कोई लिक्विड के ऊपर वाली जो लेयर है, जो फ्लूइड की जो ऊपर वाली लेयर है, आपको पता है कि सरफेस टेंशन की वजह से वो जो ऊपर वाली लेयर होती है वो मिनिमम एरिया जो है वो एक्वायर करती है, ठीक है। तो अगर आपको उस एरिया को बढ़ाना है तो आपको उसकी एनर्जी को बढ़ाना पड़ेगा, एनर्जी को बढ़ाने के लिए आपको एरिया को चेंज करना पड़ेगा। तो इसी हेल्प से हम सरफेस एनर्जी जो है उसको स्टडी कर सकते हैं। अब हम इसको डिराइव करके देखते हैं, और तो इसको डिराइव कैसे करेंगे, ठीक है, डिराइव कैसे करेंगे हम इसको, तो इसके लिए आपको क्या करना है बेटा, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे जो आपके पास सरफेस एनर्जी होती है, जो आपके पास सरफेस एनर्जी होती है, ये सरफेस एनर्जी हम ये देखेंगे कि ये एट द एंड ये सरफेस टेंशन के ही बराबर आएगी। किसके बराबर आएगी? सरफेस टेंशन। हम अपने अकॉर्डिंग, अपने बुक कई बुक्स के अकॉर्डिंग हम सरफेस टेंशन को सिग्मा से डिनोट कर लेते हैं। कई बार आप एस से भी इसको डिनोट कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो चाहे सिग्मा से या एस से हम सरफेस टेंशन को डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने ये लास्ट में प्रूव करना है कि जो सरफेस एनर्जी है that should be equals to your surface tension. इसके लिए क्या करेंगे, हम एक रेक्टेंगुलर एक वायर लेंगे, एक रेक्टेंगुलर वायर लेंगे और रेक्टेंगुलर वायर में हम इस तरीके से एक फ्रेम इसका लेंगे। आ, ये मान लीजिए ए बी सी और D and this should be your L and M. जो रेक्टेंगुलर फ्रेम आपको यहाँ पे दिख रहा है, इसमें जो एल एम है ये मेरे पास है sliding wire. L M is my sliding wire. L M मेरे पास क्या है, स्लाइडिंग वायर है। तो होगा क्या कि अगर मैं इस स्लाइडिंग वायर को इस पोजीशन पे रखूं और अगर मैं इतने इतने पोर्शन को एक सोप फिल्म के अंदर डिप कर दूं, अगर इसको मैं एक सोप फिल्म के अंदर डिप कर दूं तो सोप फिल्म यहां पे बन जाएगी। सोप फिल्म के अंदर मतलब सोप सॉल्यूशन के अंदर अगर डिप कर दे तो यहां पे क्या हो जाएगा, सोप फिल्म बन जाएगी। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। सोप सॉल्यूशन के अंदर हमें क्या करना है, इसको डिप करना है तो सोप फिल्म यहां पे बन जाएगी। अगर इस एलएम को हम बेटा क्या करेंगे, अगर मैं इस एलएम को थोड़ा सा स्लाइड करके आगे की तरफ मूव करूं, मतलब मैं इस तरफ को अगर एक एक्सटर्नल फोर्स यहां से लगाऊं बाहर से, जो मेरी अप्लाइड फोर्स है, तो होगा क्या कि ये जो आपकी स्लाइडिंग वायर है मान लो मूव कर कर कुछ इस पोजीशन पे आ गई, मान लीजिए एल डैश और एम डैश पोजीशन पर आ गई, L dash and M dash position पर आ गई। अब मुझे इतनी बात पता है कि ये जो मेरे पास, अ, एल एम जो स्लाइडिंग वायर है, जब इसको सोप सॉल्यूशन में डिप करेंगे तो होगा क्या कि ये एक मिनिमम सरफेस एरिया लेना चाहेगा। ये क्या करना चाहेगा, एक मिनिमम सरफेस एरिया लेना चाहेगा। तो इस मिनिमम सरफेस एरिया को अगर मुझे बढ़ाना है, यानी कि अगर मुझे इस सरफेस एरिया को बढ़ाना है तो मुझे बाहर से एक एक्सटर्नल फोर्स लगानी पड़ेगी, जो अगर मैं इस तरफ को लगाऊंगा, यानी कि एफ फोर्स से मैं इसका सरफेस एरिया बढ़ा सकता हूँ। तो सपोज करते हैं कि मान लीजिए आपने एफ फोर्स लगाई और ये स्लाइडिंग वायर मूव करते हुए एल एम से L dash M dash position पर आ गई।
अब मान लीजिए यहाँ से यहाँ जो इसकी डिस्प्लेसमेंट हुई है वो मान लीजिए आपके पास क्या है, डेल्टा एक्स। हम ये मान के चलते हैं कि ये जो डिस्प्लेसमेंट हुई है एल एम से एल डैश एम डैश पर, वो है आपके पास डेल्टा एक्स। तो यहाँ पे मान लो पहले इसकी जो यहाँ से यहाँ वाली लेंथ थी वो थी एक्स, ठीक है, ये आपके पास एक्स है and this is your delta x. और जो ये स्लाइडिंग वायर है मान लो इसकी लेंथ कितनी है, एल है। कितनी लेंथ है स्लाइडिंग वायर की, एल लेंथ है, ठीक है। अब अगर मुझे मान लो इस केस में मुझे अगर वर्क डन निकालना है तो मैं क्या निकालूँगा, पहले वर्क डन निकालने से पहले अगर मुझे इस केस में सरफेस टेंशन का जो फॉर्मूला है वो लिखना हो, देखो सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्यों, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे इस स्लाइडिंग वायर के ऊपर सरफेस टेंशन क्या करेगी, इसको इस तरफ को पुश करेगी ताकि मिनिमम सरफेस एरिया हो सके। तो ये वाली फोर्स कौन सी लगेगी इस तरफ को, ये आपकी लगेगी सरफेस टेंशन की वजह से फोर्स, इस तरफ को फोर्स लगेगी सरफेस टेंशन की वजह से फोर्स, क्योंकि वो एरिया को मिनिमम करना चाहता है, वो एरिया को मिनिमम करना चाहता है। तो बेटा सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है, sigma is equal to force upon length, sigma is equals to force upon length. लेकिन एक बात याद रखना कि जो आप ये स्लाइडिंग वायर लेते हो, जो भी आप स्लाइडिंग वायर लेते हो बेसिकली उसमें हम जो इसकी एल लेंथ है उसको हम टू के फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब उसमें हम उसको टू एल मानकर चलते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जैसे हम जब कई बार सरफेस टेंशन में एक नीडल का केस पढ़ते हैं, एक नीडल का केस पढ़ते हैं, तो जब आप एक आपके पास मान लो ये नीडल जो है ये मैंने थ्री डायमेंशन में बहुत बड़े साइज में बनाई है, तो मान लो इस नीडल को जब आप ऊपर से ऊपर की तरफ आप जब इसको उठाते हो, पिक ऊपर की तरफ जब आप इसको उठाते हो, पिक करते हो, तो यहाँ से इसके इस तरफ को और इस तरफ को दो आपके पास जो है फोर्सेज लगती हैं, और ये फोर्सेज टेंशन की वजह से होती हैं। इसके ऊपर मैंने एक शॉर्ट्स में वीडियो बनाई है, शॉर्ट वीडियो बनाई है एक, आप शॉर्ट्स में जाके चेक कर सकते हो BMT Institute के चैनल में, कि यहाँ पे दो टेंशन फोर्स लगती है। इसका मतलब हम जब भी कोई इस तरीके का ऑब्जेक्ट लेते हैं, जैसे नीडल हो गया या वायर होगी, तो उसके दो सरफेस, दो, दो साइड से सरफेस लिक्विड से टच होते हैं, इसीलिए हम उसमें दो, अ, टू का जो फैक्टर है वो हम लेकर चलते हैं उसके, अ, उसमें फोर्स को स्टडी करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे लेंथ तो एल है, लेकिन इस वायर को अगर मैं सामने से देखूँ तो उसका एक ये वाला पोर्शन और एक ये वाला पोर्शन, दो पोर्शन जो हैं यहाँ पे हम कंसीडर करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पे हम टू एल मानकर चलेंगे। तो I hope आपको ये बात समझ आएगी कि हम क्यों यहाँ पे टू का फैक्टर जो है वो ले रहे हैं। तो एफ अपॉन टू एल यहाँ से हमारे पास जो है वो सरफेस टेंशन आ गई, और इसकी वजह से जो फोर्स आपके पास लगेगी दैट हो जाएगी sigma into two L. So बेटा ये वाली जो फोर्स है वो इस वायर को अंदर की तरफ क्या करेगी, मिनिमम सरफेस एरिया लेने के लिए उसको अंदर की तरफ पुश करेगी, और ये वाली फोर्स जो हमने फोर्स लगाई है ये वो वाली फोर्स हो जाएगी, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब मुझे क्या करना है, मुझे फोर्स मिल चुकी है, अब मुझे यहाँ से चाहिए अपना वर्क डन, क्योंकि आपको पता है work done is always stored as a potential energy.
तो अगर मुझे वर्क डन निकालना है तो मेरे को पता है वर्क डन होता है फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। तो बेटा फोर्स कितनी है, एफ, डिस्प्लेसमेंट कितनी है बेटा, डेल्टा एक्स। तो बेटा वर्क डन क्या हो जाएगा, फोर्स कितनी है बेटा, अब फोर्स कितनी होगी यहाँ पे, फोर्स आपने निकाली है सिग्मा इंटू टू एल और साथ में क्या आ जाएगा delta x, sigma two L delta x. तो यहाँ से आप अगर आपने इस फोर्स को सरफेस टेंशन की फॉर्म में लिखना है तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है, क्लियर है बात। ये वाली जो फोर्स हमने यहाँ पे ली है बेटा, ये फोर्स कौन सी ली है, ये सिग्मा इंटू टू एल वाली फोर्स मैंने यहाँ पे लिखनी है, ठीक है, बात समझ आ रही है आपको, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास डब्ल्यू की वैल्यू आ गई। अब क्या करेंगे हम, <clears throat> अब हमने क्या करना है बेटा कि आपके पास जो इस केस में W आपके पास आया है, जो W आपके पास आया है उसको अगर हमने U यानी कि सरफेस एनर्जी निकालने के लिए अगर हम उसमें यूज करेंगे तो आप बोलोगे सरफेस एनर्जी क्या होती है, work done in increasing the surface area, मतलब वर्क डन डिवाइडेड बाय जो भी इंक्रीज होगा सरफेस एरिया में, यानी कि डेल्टा ए। तो वर्क डन की वैल्यू तो हमें मिल चुकी है, लेकिन डेल्टा ए हमें यहाँ पे नहीं पता है, तो डेल्टा ए फाइंड आउट करते हैं। तो डेल्टा ए आपके पास क्या हो जाएगा बेटा, चेंज इन एरिया। तो जरा देखते हैं पहले हमारे पास एरिया कितना था, ठीक है, तो चेक करते हैं पहले हमारे पास एरिया कितना था बेटा। एरिया जहाँ हमारे पास देखो, पहले अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये हो जाएगा एक्स लेंथ हो जाएगी इसकी। अच्छा पहले पूरा एरिया देखो इसका, यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, देखो x plus delta x length हो गई और इसकी ब्रेथ कितनी होगी ये वाली आपके पास टू एल, तो x plus delta x into two L. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि टू एल लेंथ हो गई और ब्रेथ हो गई एक्स प्लस डेल्टा एक्स, ठीक है, एक्स प्लस डेल्टा एक्स, ठीक है। और उसके बाद इसमें से आप कौन सा एरिया माइनस करोगे, ये वाला एरिया माइनस करोगे, क्योंकि आपको ये वाला इंक्रीज वाला जो एरिया है वो आपको वो चाहिए, जो चेंज आया एरिया में आपको ये वाला चाहिए, इतना इतना। तो ये कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा टू एल, तो आप माइनस कर दोगे टू एल एक्स, तो बेटा यहाँ से आ जाएगा two L x plus two L delta x minus two L x. बेटा टू एल एक्स से टू एल एक्स कट गया, then you will get two L delta x. तो चेंज इन एरिया आपके पास क्या आ जाएगा, two L delta x. Change in area क्या आ जाएगा आपके पास, टू एल डेल्टा एक्स, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं U is equals to W की वैल्यू कितनी है, sigma two L delta x divided by change in area कितना आया है, टू एल डेल्टा एक्स। बेटा ये कट गए, then you will get U की वैल्यू आ जाएगी सिग्मा के बराबर। इट मीन्स सिग्मा क्या है आपके पास, surface tension, sigma is the surface tension बेटा, sigma is the surface tension. तो इसी तरीके से हमने इस चीज को प्रूव कर दिया है कि जो सरफेस एनर्जी है वो सरफेस टेंशन के बराबर हो जाएगी। अब कंफ्यूजन आपको सभी बच्चों को ये आ रही होगी कि ये देखो यहाँ पे कंफ्यूजन सबको आती है जब हम इसको क्लास में करवाते हैं कभी, तो क्लास में बच्चों को एक बार कंफ्यूजन आ जाती है कि ये जो वर्क डन में हमने जो फोर्स ले रखी है वो फोर्स तो ये वाली है जो हमने यहाँ पे अप्लाई की है, बट हम यहाँ पे इस फोर्स में सिग्मा इंटू टू एल क्यों पुट कर रहे हैं, क्योंकि ये वाली फोर्स तो सरफेस टेंशन वाली फोर्स है। ये वाली फोर्स कौन सी है? सरफेस टेंशन वाली फोर्स है। तो बेटा बेसिकली क्या है कि ये दोनों फोर्सेस जो हैं वो आपस में बराबर हैं, क्योंकि एक स्टेज ऐसी आती है कि जब आपके पास एल एम वायर जो है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में आ जाती है, मतलब वो ऐसे मूव नहीं करेगी ना इधर को ना इधर को, वो स्टेट स्टेबल हो जाएगी, एक जगह पर रुक जाएगी, तो इधर वाली फोर्स लगने वाली इधर वाली फोर्स के बराबर हो जाती है। दैट्स वाई मैंने इस वाली फोर्स को इसके बराबर जो है यहाँ पे पुट कर कर सिग्मा इंटू टू एल लिया है। तो यहाँ से हमने पढ़ लिया है सरफेस एनर्जी के बारे में, which is equals to your surface tension. I hope आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना। Thank you so much.